कि बिस्म लाहरमान रहीम असलामलेकुम क्रिमिनल साइटेटर में आज जो है पहला टॉपिक है रजिस्ट्रेशन आफ फाई यार और आज सिरफ एक यही टॉपिक में डिस्कुस करेंगे इस वह आपको फाई यार से ग्लेटेड आपके जित माइन में जितने भी क्वेस्टें सारे सवालों का जबाब मिल जाएगा आपको पेपर पॉइंट ऑफ यू से भी अगर आपके बास एफाई यार से क्वेस्टेन आता है तो आप बहुत अच्छे से लिख सकते हैं उसके रेलिमेंट प्रोविजन है जिसकी सेक्शन 154 CRPC आर्टिकल 155 ऑफ पुलिस ऑर्डर द और इंचरशन 1636 ऑट वेलिमेंट प्रोविजन आते हैं अरे लिख सेखल ल Indiana फूमिल हए। इंच जबार दानाली पर्रोविजन 5 ऑफ यू सिचिए यूरा आप सितिए यू सेश्प्रिकल 18-40 का बिरिमेंट पार्य ने मिलिग वे जाच्छ 40 // of आपके अअन Cand अब इसमें नहीं काया कि जो है वह मंडेटरी है कि पुलिस के पास अगर कोई भी आप लाजमी है कि वह फाई रजिस्टर करें लेकिन यह ज़रूरी नहीं है कि हार फाई यार के रिजिस्टर होते ही वह जो भी सस्पेक्ट है जो अक्यूस्ट है मतलब जिसके पर इल्जाम ल कि वह उसके अगेंस्ट कोई ना कोई ऐसा माटिरियल फेक्ट होना चाहिए जो जिस वजाए से उसको और यार के लिए ज़रूरी नहीं है अरेस्ट के लिए ज़रूरी है रिजिस्ट्रेशन ऑफ केस और इन्वेस्टिकेशन पुलिस के नोट रिफ्यूस्ट तू रिजिस् करने के लिए और ये सबस happy I cannot be directed by high code in all cases as other remedy is available by way of complaint to a magistrate pl again तूस तर लह or iis Comes प्रीश प्र्ट्रीत देगेंड पर्ट्रष्ट्रेश्वांग्डूट का फॉस्ट्री लेयर नंपिट्रेश्चेस्यव म noi ग्रोट गरइफडिवा टेकाथज प्रीटिफ और कंपलों पाइप फु Halo लग्जीच्ग मे्स्ट नौपों गाइंड का फट्रीप टृ गोल्मे। तो अफ़ीर इस दो कि में य हो सकती है तो फिर्स फिर्स बाघ संपर समय श्रक्वाइब थो डिपर पर्सेंट परसेंट थर्फन दिफरेट बलेसे हं अर्लियर इन ताइम थे लुटर जा लेटर इस तो बिए इस रिडिशियर ऑटिर से कंजेटेंट अनार फिर एंड दो इंसिदेंट के बारे में तो अलग अलग जगापर फाइल की गई है मतलब एक थाने में एक फाइयर किसे ने करवा दी और उसी वे कहुए कहवाले से दूसरे थाने में किसी ने दूसरे लग के दर की जाएगी डजिस्ट्रेशन ओफ सेकंड और यार में कोई प्रवीजन नीया इस वज़े से उनका क्रॉस वर्जन हाई कॉर्ट ने रफ्यूज कर दिये Second FIR by accused giving different version is not be registered. Hence, direction for registration of case refused PLC 114 CRC 272. Multiple FIRs, all subsequent or divergent versions of the same occurrence of the persons involved therein are to be received, recorded and investigated by investigation officer in the same case, which is based upon the one and only FIR PLC 2018 Supreme Court 595. में मतब सारे सबके जितने भी वर्जिन थे उनको उसने रिकार्ड किया और उसका इंवेस्टिएट किया लेकिन FIR एक ही दर जोई Procedure to record cross-version. SOPs of Police Department issued after the judgment is reproduced in Tohuzar Unis PCRLJ N37. Effect of Delay in Lodging FIR Promptly Made FIR Eliminates Possibility of Fabrication. 1975 SCMR 442. If there was any delay in lodging FIR and commencement of investigation, it gave rise to a doubt which could not be extended to anyone else except to the accused. PLD 2019 Supreme Court Johnson. FIR में अगर डिले हुए है तो वो डाउट जो है और बेनिफिट ऑडाउट हमेशे अक्यूज के पास जाते हैं. There is a delay of 40 days in reporting the crime to the police without any plausible explanation. Even in said statement, there is no explanation whatsoever regarding the delay in reporting the matter to the police. Therefore, this inordinate delay in setting the machinery of law in motion speaks volumes against the veracity of prosecution version 2019 Supreme Court SCMR 274. अब वो इसमें क्या हुआ है कि 40 दिन का डिले था और डिले की कोई भी खास वज़ा नहीं बताए गई थी. उसमें उन्हाने सिर्फ यह कहा है कि जो प्रासिकुश्च पुलिस की जो मशीनरी है न मतब एविडेंस रिक वह एक रिकार्ड करने वह वह क्या थी इन ओर्डिनेट डिले इंसर्टिंग मशीनरी ओफ ला इन मोशन स्पीक्स वालियम्स एड़ तब रस्टी फ्रॉस्टिश पीज से बाइस एक तहत एप्लिकेशन दे सकते हैं ताकि आपकी फ़ यार जो है वो रिजिस्टर हो सके तो आप ब्लेम नहीं गया और सकते इसमें इफेक्ट वेर देले एक्प्लेंट देले बास ड्यू तू इंजर बींग टेकन तो पास्पिटल फस्ट वेर डॉक्टर व एक होस्पिटल में के डॉक्टर नहीं मिला दूसरे होस्पिटल में चले तो इतने और उसके बाद उन्हें ने फिर कर दो यह तो काबल कबूल है लेकिन 40 दिन का डिले या कई दिनों का डिले वो काबल कबूल नहीं हो तो निसो चैटरे सीमर 135 डिले इन फिर पॉर फूर इन केस अब जिनाबिल जबर विर आगर्व उस ओफिस त्वेल इस केकन तु श्पितल फॉस्पितल फस्ट दस नॉत अफेक्ट द फ्रोस्पिटिशन केस पी एल जोने सब चैन वे फ सी एक्सट आटारवा इबाद है के कुछ घंता को डिले कापले कबूल होते हैं इन दे स सरक्म्स्रांसिस दिलें जोजिंग फियर हैस रिजनेबली बीन एक्प्लेंट बाइद प्रोस्टेकुशन इवन अधर्वाइज दाफस्ट्राइटी ऑफ के थैंड किन ऑफ खलील एहमद दिसीज़ वास्टो सेव लाइफ अधर टेकिंग एम तो लोकल हस्टल देर्फ रफ़ाइज दो वुश्टेकिन अधराबद में सब्सक्राइब बाइब में सकते हैं फिर्वाइज फिर्ट इन शिर्वाइज देखर ने रौइज़ लॉड परिपेर फिर्वाइज प्रिपेर्टिंग एद दाफ्टाइज प्र अच्छा केस अप्रेश अप्रेश्ट यूज रिगरी ऑफ केयर यंद कॉश्चिन दो पंदर स्यम्र्ट चार्सो तैस रिजिस्ट्रेशन अफ कीस अफ्र प्रिलिम्नरी इंवेस्टिगेशन सच अफॉर इस नोट ओनली इलीगल एक्ट बट आल्सो क्रियेट सब्सक्रियूर स अब एक तो उसमें डिले यार का जो डिले है वो भी फैटल और फिर जो है वो प्रिलिम्नरी इंवेस्टिगेशन के फोरण वक्ति मतलब उसी वक्तिया से वक्वा हुआ हुआ वैसे ही वह फिर देर जोगी तो इसमें भी वह डाउट क्लियेट होते है टाइम एंड प्लेस अब एक तो उसने अफायर का टाइम और प्लेस नहीं बताया और यह जो है वो सब्सक्राइब करता है करना के गड़ बढ़ा है मतलब और जो मतलब खून से भरी विच्छूरी उनको मिली वह दस दिन बाद मिली और अक्यूस के ही घर से मतलब एविडेंस जब उन्होंने इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट की थी तो उसी दिन ही वह जो चूरी है यह जो उन्हों दिटेल्स और नुट एक्सपेक्टेश टो निसे स्युद्यू अपेया पी अलट निसुथ शुथ प्रेम कोट सम्हा पांसों नतिस संप्रिएर नोस नोट एक्सपेक्टित टोपी डिटीटीं बगि मैंधलियों टेटीट्में पीयल जे बीच्टीं ने ततर नवे हाट सो ब्यासी, F.I.R. made by the accused himself is rightly excluded from consideration at the trial, P.L.D. 1958, Supreme Court 420, accused reporting his own crime murder, two police held such statement in F.I.R. is not admissible because of its confessional character, P.L.D. 1965, Supreme Court 36, P.L.D. 1961, Lahore 140, मेन खला इसको एक्प्लें करनेक जुरूद निया समझ आरी असान, F.I.R. made by co-accused, F.I.R. made by co-accused cannot be used as evidence against the marker and also not to corroborate or contradict other witnesses, P.L.D. UNISUS TAVAN, Supreme Court, India, Evidentiary Value and Relevance of F.I.R. It is held by Agust Supreme Court that the contents of F.I.R. were not a substantive piece of evidence, P.L.D. 2016, Supreme Court 17, 2014, S.C.M.R. 174, F.I.R. was not substantive piece of evidence but simply informed about the occurrence laid before the law enforcing agency to settle the law into motion for the purpose of investigation. अब जो F.I.R. है वो substantive piece of law नहीं होती, लेकिन यहाँ पर मेरा आपसे एक सवाल है, अगर आपको पता है तो कमेंट में ज़रूर जवाब देजेगा, कि F.I.R. जो है, वो substantive piece of evidence नहीं है, लेकिन एक situation ऐसी है, जहाँ पर F.I.R. जो है, वो substantive piece of evidence के तोर पर consider की जाती है, आपने वो बतानी है कि कौन सी situation में F.I.R. का substantive piece of evidence consider किया जा सकते हैं. F.I.R. could not be given way as a substantive piece of evidence for the simple reason that its contents were neither recorded on oath nor it could be subjected to the test of cross-examination through some other prosecution witness so as to be considered a substantive piece of evidence worthy any credence. Further, in case P.I.R. 2021 Supreme Court चौन स्ट, it has been laid down that 1st information report lodged with a noticeable delay and after consultation and deliberations has lost its credibility. 1st information report lodged, F.I.R. conducting an inquiry has lost its evidentiary value, exception to consider F.I.R. as substantive piece of evidence. 1st information report lodged, F.I.R. could not be treated as a substantive piece of evidence unless its maker affirmed its consent on oath and passed through the test of cross-examination but it could be looked into terms of Article 19 of the Kanuna Shadad Order 1984 as a relevant fact for the having been said by a person who happened to see or hear something about the occurrence as bystander or bypasser shortly before or after the occurrence in as much as it formed part of the same transaction. 2014-144. अब इसमें जो है वो फिर बैसे तो जनरल सब्स्टांटी पीस आविश आविडेंस नहीं है, लेकिन एक्सेप्टिनली इसमें वो सब्स्टांटी पीस आविडेंस बन जाती है, जब के वो जिसने उसके कंटेंट्स बताए हो, उसने वो ओत बताए हो और उसकी क्रास एक्जैमिनेशन होई हो, तो फिर उसको सब्स्टांटी पीस आविडेंस के नताविग लिया जा सकते है और आर्टिकल नाइंटीन जो की वैसो है, वो प्रिंस्पल अफ्रेस्टाइ को डील करते हैं, जो के वक्वे से कुछ दिर पहले और कुछ दिर बाद के वाकिया तो जो के बाई स्टंडर्स ने मतब बास खड़ेवे लोगों ने इर्द के लोगों ने देखे हो, उसको वो अगर उसके कंटेंट्स के सारे लेट कर रह पर रहे जो है वह वो अगर कर दी गई है और कंट्रेडिक्शन नहीं है उसमें तो फिर वह उसके जा सकते दरवाज नहीं अच्छा एक सफ्चन होगी इसके लाव भी ऐक और एक सब्सक्राइब को सब्सक्राइब के तोर पर कंसिडर किया जा सकता है आपने बो बता रहे र एक्सेप्ट ना कंप्लेंट अंडर दे लार रिजिस्ट्रेशन अफ फिर इस नोट बार दोजर तेरा पी एसी एरल एसी पीकेट चोबिस दोजर चे एमर चार्सों त्रासी पी एल्डी दोहजर बारा सुप्रीम कोट 892 अगे जी नेक्स्ट अरेस्ट है अरेस्ट फिर इंचल